बाग को दमना तक पहुँचाने में हाथी दल ने एहम भूमिका निभाई रविवार की दोपहन से बाग को रोहनिया से हटाने की कोशिश की जा रही थी एक बार तो रविवार को ही इस बाग को वहां से हटा दिया गया था लेकिन गाउवालों ने इस बाग को फिर से वही देखे जाने का दावा किया था इसके बाद फिर ओपरेशन सुरू किया गया और हमले के करीब 48 घंटे बाद रिहाईसी छेत्र को मंगलवारी की सुबह बाग ने छोड़ दिया पार्क अधिकारियों की माने तो टाइगर अब बन छेत्र दमना बीट की ओर निकल गया है रिहाईसी छेत्र में टाइगर मुव्मेंट की जो लाइफ तस्वीरे सामने आई हैं वे हैरान करने वाली है पार्क प्रवंधन ने पिछले दो दिनों में चार हाथियों एवं 14 ट्रैप कैमरे की मदद से टाइगर मुव्मेंट पर नजर रखी जा रही थी हाला कि अब कैमरे निकाल लिए गए हैं यह सामधानी इसने बढ़ती जा रही है जिससे फिर से एक बार मेर टाइगर रिहाईसी छेत्र में किसी पर हमला ना कर सके रोहनिया में मासूम राजवीर और उसकी मा अर्चना पर हमले के बाद से ही टाइगर गाउं के आसपास ही आबादी वाले छेत्र में था नर्बाग के गाउं छोड़ते ही पार्क प्रबंधन ने कैमरे निकाल लिए हैं मासूम पर हमले के 48 घंटे बाद भी गाउं में टाइगर मूव्मेंट की खवर ने ग्रामीडो को देहसत में डाल रखा है उधर टाइगर के हमले में घायल सथ 23 वर्सी अर्चना चौधरी की हालत घटना के बाद से ही नाजुग बताई जा रही है उन्हें जबलपुर मेडिकल कॉलिज में भर्ती कर इलाज दिया जा रहा है वहीं साल भर के बेटे राजबीर चौधरी की हालत पहने से बहतर बताई जा रही है सर्व सुविधायोग नैशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा में अब कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलप्थ है हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामे योजना का लाब आयश्मान जन आरो के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडिकलेम की सुविधा उपलप्थ है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोप, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोप का अनुभवी चिकित्सकों के त्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलप्थ है नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेस पतेल के त्वारा उपलप्थ करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9691288560 या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662359974 या फिर संपर्क करें 86028859900 पर